तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे 2018 में परिवर्तित नाम, यानी कि 2018 में जितने भी जगहों या स्थानों के नाम चेंज किए गए हैं तो उन सभी को आज हम कवर करेंगे। जैसे कि शिमला का नया नाम क्या रखा गया है या अहमदाबाद का नया नाम क्या है। तो इस प्रकार के जितने भी क्वेश्चन है जो आने वाले एग्जाम में पूछे जा सकते हैं, तो उन सभी को आज हम कवर करेंगे। और देखिए, मैं आपको बता दूं, इस वीडियो को लास्ट में मैं आपके लिए कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन लेकर आया हूँ, तो इसलिए आप वीडियो को बिना स्किप के अंत तक पूरा देखते रहिए। और अगर आप हमारी वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें, साथ ही उसके साइड में जो आपको बेल आइकन दिख रहा होगा आप उसे जरूर दबा दें, ताकि जब भी मैं आगे वीडियो अपलोड करूँ आप हमारी वीडियो सबसे पहले देख सकें। तो चलिए आज के वीडियो शुरू करते हैं। तो यहाँ पर सबसे पहला नाम आता है इलाहाबाद का नया नाम क्या है। तो इलाहाबाद का नाम चेंज कर दिया गया है। उत्तर प्रदेश के मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने इसका नाम चेंज कर दिया है। अब इसका नया नया नाम क्या होगा? प्रयागराज इसका नया नाम होगा। तो आपको ध्यान रखना है, वेरी इंपॉर्टेंट है। और इसके बारे में आपको और पॉइंट बता देता हूँ। देखिए, आपको ध्यान रखना है, जो सबसे पहले इलाहाबाद का नाम हुआ करता था प्रयागराज इसका नाम हुआ करता था। उसके बाद इसका नाम चेंज किया गया था। मुगल शासक अकबर ने इसका नाम चेंज कर कर अल्लाहाबाद रखा था और फिर इसका नाम फिर दोबारा चेंज किया गया था और इलाहाबाद रखा गया था। और अब इलाहाबाद से इसका नाम क्या रखा गया है? प्रयागराज से दोबारा इसका नया नाम रखा गया है। तो आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला देखते हैं, फैजाबाद। देखिए, फैजाबाद का नाम चेंज किया गया है, इसका नया नाम अयोध्या रखा गया है। तो वेरी इंपॉर्टेंट, आपको ध्यान रखना है। और ये जो फैजाबाद है ये उत्तर प्रदेश का ही एक जिला है। और मैं आपको बता दूं इसका नाम चेंज करने का कारण क्या है कि फैजाबाद का नाम अयोध्या क्यों रखा गया। देखिए, जिस अयोध्या के बारे में आप सभी जानते हो जो सरयू नदी के किनारे स्थित है, तो वो फैजाबाद जिले में ही पड़ती है। इसलिए जो सरकार है उसने ये सोचा कि पूरे फैजाबाद को अयोध्या के नाम से जाना जाए, तो इसका नाम फैजाबाद का अयोध्या इसीलिए रखा गया है। तो आपको ध्यान रखना है। तो चलिए अगला देखते हैं। तो यहाँ पर अगला नाम है नया रायपुर। नया रायपुर का नाम चेंज किया गया है, इसका अब नया नाम अटल नगर रखा गया है। तो आपको ध्यान रखना है। और इसके बारे में आपको बता दूं, ये जो नया रायपुर है, आपने नाम सुना होगा रायपुर का, जो छत्तीसगढ़ की राजधानी है। तो जो छत्तीसगढ़ की राजधानी है रायपुर, उसी का प्रशासनिक केंद्र बनाया गया है नया रायपुर को। तो आपको ध्यान रखना है। और जो छत्तीसगढ़ के वर्तमान मुख्यमंत्री है रमन सिंह, इन्होंने ही इसका नाम चेंज कर कर रखा है अटल नगर। और इसके बारे में आपको एक पॉइंट और बता दूं, नया रायपुर में ही रायपुर अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट स्टेडियम स्थित है। काफ़ी इंपॉर्टेंट है ये, ये भारत का दूसरा सबसे बड़ा स्टेडियम है। तो ये कहाँ पर है? नया रायपुर में ही स्थित है। तो आपको ध्यान रखना है। चलिए अगला देखते हैं। तो अगला नाम है शिमला। तो शिमला के बारे में आप जानते हो, जो हिमाचल प्रदेश की राजधानी है। तो इसका नया नाम रखा जाना है, क्या रखा जाना है? श्यामला रखा जाना है। तो आपको ध्यान रखना है। देखिए, ये जो श्यामला इसका नया नाम रखा जाना है, ये अभी प्रस्तावित है, यानी कि अभी रखा नहीं गया, इस पर मोहर नहीं लगी है कि शिमला का नया नाम श्यामला होगा। इसे अभी बदलने की तैयारी, यानी कि चेंज करने की तैयारी चल रही है। तो आपको ध्यान रखना है ये। तो चलिए अगला नाम देखते हैं।
मुगल सराय रेलवे स्टेशन, देखिए ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ये एग्जाम में एक बार आ भी चुका है कि मुगल सराय रेलवे स्टेशन का नया नाम क्या रखा है, तो आपको ध्यान रखना है Deendayal Upadhyay railway station Mughal Sarai railway station का नाम रखा गया है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है, तो आप इसे ध्यान रखिएगा। तो चलिए आगे देखते हैं। तो यहाँ पर अगला नाम है अहमदाबाद। तो अहमदाबाद का नया नाम क्या होगा? कर्णावती होगा। तो आपको ध्यान रखना है, आपको ये भी ध्यान रखना है कि ये भी प्रस्तावित है। और इसके बारे में आपको एक पॉइंट और बता दूं, ये जो अहमदाबाद है गुजरात का एक जिला है, आप सभी जानते होंगे। तो यहाँ से एक क्वेश्चन और पूछा जाता है कि गुजरात का जिला अहमदाबाद किस नदी के किनारे स्थित है? तो आपको ध्यान रखना है ये साबरमती नदी के किनारे स्थित है। वेरी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए नेक्स्ट देखते हैं। हजरतगंज चौराहा, देखिए ये लखनऊ में स्थित है और इसका नया नाम रखा गया है अटल चौक। तो आपको ध्यान रखना है। तो चलिए आगे देखते हैं। बुंदेलखंड एक्सप्रेस वे, देखिए बुंदेलखंड एक्सप्रेस वे का नया नाम रखा गया है अटल पथ। और मैं आपको बता दूं जो सबसे ज़्यादा 2018 में नाम चेंज किए हैं वो उत्तर प्रदेश सरकार ने किए हैं, तो आपको ये सभी ध्यान रखने हैं। यहाँ पर हजरतगंज चौराहे का नया नाम रखा गया है अटल चौक और बुंदेलखंड एक्सप्रेस वे का नया नाम रखा गया है अटल पथ। तो आपको ये दोनों ध्यान रखने हैं। तो चलिए आगे देखते हैं। आगरा एयरपोर्ट, देखिए ये भी यूपी में स्थित है आगरा एयरपोर्ट और इसका नया नाम रखा गया है दीनदयाल उपाध्याय एयरपोर्ट। तो आपको ध्यान रखना है। चलिए आगे देखते हैं। कांडला बंदरगाह, देखिए ये जो कांडला बंदरगाह है इसका नया नाम रखा गया है दीनदयाल बंदरगाह। ये वेरी इंपॉर्टेंट है और आपको ध्यान रखना है ये कहाँ पर स्थित है, ये गुजरात राज्य के कच्छ जिले में स्थित है कांडला बंदरगाह और इसका नया नाम दीनदयाल बंदरगाह रखा गया है। तो ये वेरी इंपॉर्टेंट है, आप इसे जरूर ध्यान रखिएगा। तो चलिए आगे देखते हैं। गुड़गांव का नया नाम, देखिए गुड़गांव का नाम चेंज किया गया है और इसका नया नाम गुरुग्राम रखा गया है। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और मैं आपको बता दूं इस गुड़गांव को साइबर सिटी के नाम से जाना जाता है और ये कहाँ पर स्थित है, ये हरियाणा राज्य का एक शहर है। तो आपको ध्यान रखना है। और इस समय जो वर्तमान में हरियाणा के सीएम यानी कि मुख्यमंत्री कौन है, मनोहर लाल खट्टर हैं। तो आपको मुख्यमंत्री भी याद रखने हैं। और मैं आपको बता दूं अगर आपने सभी उनतीस राज्यों के मुख्यमंत्री याद नहीं किए हैं तो आप सभी को याद कर लीजिए, मैंने इसके लिए वीडियो बना दिया है ट्रिक के साथ। अगर आप उस वीडियो को एक बार देख लोगे तो आपके सभी उनतीस राज्यों के मुख्यमंत्री याद हो जाएंगे। तो मैं आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक दे दूंगा या आप हमारे चैनल में जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए आगे देखते हैं। गोरखपुर एयरपोर्ट, तो गोरखपुर एयरपोर्ट का नाम चेंज किया गया है, महायोगी गोरखनाथ एयरपोर्ट रखा गया है। तो आपको ये भी ध्यान रखना है और ये उत्तर प्रदेश में ही है। तो दोस्तों यही थे जितने मैं बारह नाम परिवर्तन आपके लिए लेकर आया था जो 2018 में किए गए थे, वेरी इंपॉर्टेंट थे। और चलिए आगे हम देखते हैं कुछ ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन जो मैं आपके लिए इस वीडियो में लेकर आया हूँ। तो यहाँ पर पहला क्वेश्चन है, गांधी जी ने किस वर्ष असहयोग आंदोलन की शुरुआत की थी? तो वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, अगर आपको इसका आंसर पता है तो आप इसका आंसर लगा सकते हैं।
तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ, असहयोग आंदोलन की शुरुआत गांधी जी के द्वारा 1 अगस्त 1920 को की गई थी। तो यहाँ पर इसका आंसर ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, 1920। तो आपको पूरी डेट याद रखनी है, 1 अगस्त 1920 को की गई थी, तो आपको पूरी डेट याद रखनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में मनसबदारी प्रथा किसने शुरू की थी? तो इस क्वेश्चन में आपको बताना है कि सबसे पहले भारत में जो मनसबदारी प्रथा थी किसके द्वारा शुरू की गई थी। तो चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, आप इसका भी आंसर लगा सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ, सबसे पहले भारत में मनसबदारी प्रथा अकबर के शासनकाल में शुरू की गई थी सन 1573 और 74 के बीच में। तो आपको ध्यान रखना है। तो यहाँ पर इसका आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा, अकबर। अकबर ने शुरू की थी सन 1573 और 74 के बीच में शुरू की थी मनसबदारी प्रथा। तो वेरी इंपॉर्टेंट है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सबसे गर्म ग्रह कौन सा है? देखिए काफ़ी सिंपल क्वेश्चन है और कई बार एग्जाम में पूछा भी गया है कि सबसे गर्म ग्रह कौन सा होता है। तो अगर आपको पता है तो आप यहाँ पर इसका आंसर लगा सकते हैं। तो चलिए मैं आपको बता देता हूँ, यहाँ पर इसका आंसर ऑप्शन बी सही हो जाएगा, शुक्र ग्रह को गर्म ग्रह कहा जाता है। लेकिन कुछ लोग इसका आंसर क्या लगाते हैं, मंगल ग्रह को लगाते हैं, तो ये बिल्कुल गलत है। मंगल ग्रह को लाल ग्रह कहा जाता है, तो आपको ध्यान रखना है। और गर्म ग्रह शुक्र ग्रह को कहा जाता है। और मैं आपको इसके बारे में बता दूँ कि शुक्र ग्रह का जो औसत सतह का तापमान होता है लगभग 735 डिग्री केल्विन इसका औसत सतह का तापमान होता है, तो आपको ये ध्यान रखना है। और मैं आपको बता दूँ ये जो ये गर्म ग्रह इसे क्यों कहा जाता है। देखिए शुक्र ग्रह का जो वायुमंडल है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड और सल्फर डाइऑक्साइड के घने बादलों के कारण सौरमंडल का सबसे शक्तिशाली ग्रीन हाउस ग्रीन हाउस प्रभाव उत्पन्न करता है, तो इसीलिए इसे गर्म ग्रह कहा जाता है। तो आपको ये पॉइंट ध्यान रखने हैं, वेरी इंपॉर्टेंट है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। त्रिपिटक धर्म ग्रंथ का संबंध किस धर्म से है? आपको बताना है कि त्रिपिटक जो धर्म ग्रंथ है इसका संबंध किस धर्म से है या किस धर्म का ये धार्मिक ग्रंथ है। तो वेरी इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पर इसका आंसर ऑप्शन डी सही हो जाएगा, बौद्ध धर्म का। ये बौद्ध धर्म का धार्मिक ग्रंथ है त्रिपिटक। और इसके बारे में आपको बता दूँ, त्रिपिटक धार्मिक ग्रंथ को इसे तीन भागों में विभाजित किया गया है, विनय पिटक, सुत्त पिटक और अभिधम्म। ये तीनों भागों में इसे विभाजित किया गया है। वेरी इंपॉर्टेंट है, आप इन तीनों को याद रखिएगा। और मैं आपको बता दूँ इसे पाली भाषा में लिखा गया है। इसकी रचना लगभग 100 ईसा पूर्व से 500 ईसा पूर्व मानी जाती है। तो आप इन सभी पॉइंट को ध्यान रखिएगा। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। किस देश के साथ भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगी हुई है? वेरी इंपॉर्टेंट है, आपको बताना है कि किस देश के साथ भारत की अंतर्राष्ट्रीय सीमा सबसे लंबी है। तो चार ऑप्शन आपको दिए गए हैं, आप अपना आंसर यहाँ पर लगा सकते हैं। तो यहाँ पर इसका आंसर ऑप्शन डी सही हो जाएगा, बांग्लादेश। बांग्लादेश के साथ भारत की सबसे लंबी अंतर्राष्ट्रीय सीमा लगी हुई है, आपको ध्यान रखना है। और इसकी जो लंबाई है मैं आपको बता दूं लगभग चार हज़ार छियानवे किलोमीटर इसकी लंबाई है। और अगर हम बात करें कि सबसे कम सीमा भारत की किस देश के साथ लगी हुई है अंतर्राष्ट्रीय सीमा, तो आपको ध्यान रखना है अफगानिस्तान के साथ सबसे कम सीमा है। कितनी है? 106 किलोमीटर। तो आपको ये भी ध्यान रखना है। तो चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं।
नोबेल पुरस्कार 2018 शांति के क्षेत्र में किसे दिया गया? देखिए वेरी इंपॉर्टेंट है, मैं आपको बता दूं जितने भी आने वाले एग्जाम होंगे तो ये ये जो टॉपिक है नोबेल पुरस्कार 2018, यहाँ से क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं। तो इसलिए आपको जितने भी क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार 2018 दिए गए हैं तो आपको याद करना बहुत ज़रूरी है। तो मैंने इसके लिए पहले से एक वीडियो बना दिया है, अगर आपने वो वीडियो अभी तक नहीं देखा है तो आप उस वीडियो को जरूर देखिएगा, क्योंकि ट्रिक के माध्यम से मैंने 2018 के नोबेल पुरस्कार याद कराए हैं। काफ़ी आसान ट्रिक है, अगर आप उस वीडियो को एक बार देख लोगे तो आपको सभी जितने भी क्षेत्रों में नोबेल पुरस्कार दिए गए हैं आपको याद आसानी से हो जाएंगे। तो मैं आपको इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन में नीचे लिंक दे दूंगा, या आप हमारे चैनल में जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर बात आज चल रही थी कि शांति के क्षेत्र में किसे दिया गया, तो डेनिस मुकवेगे और नादिया मुराद को दिया गया है शांति के क्षेत्र में। तो यहाँ पर इसका आंसर ऑप्शन ए सही हो जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ एक लाइक जरूर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब करें और साथ ही वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी करें ताकि हम आपके लिए आगे भी निरंतर ऐसी वीडियो लाते रहें। और देखिए अगर आप हमारी पहले की सभी वीडियो देखना चाहते हैं, जो मैंने काफ़ी सारी वीडियो बना चुका हूँ, काफ़ी इंपॉर्टेंट है, उन्हें देखना चाहते हैं तो हमारे चैनल में जाकर उन सभी वीडियो को देख सकते हैं। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।